मुझे कहने में बड़ा कोई संकोच नहीं है कि उत्तर प्रदेश में अब बोली लगा के दलीतों की हत्या होने लगी यहां की जो घटना है वो बहुत ड्रावनी है किस तरह से चैलंज करके एक 22 साल के बच्चे की हत्या कर दी गई उसके माबाप ढूंडते फिरते रहे थाने के संबंदित अधिकारियों ने लापरवाई बढ़ती जिसके कारण आज वो बेटा हमारी बीच में नहीं और तो और जो आरोपी था उसको इतना समय मिला कि उसने अराम से सरेंडर कर दिया पुलिस को गिर्फतार नहीं कर पाई ये पुलिस का इतना बड़ा फेलियर है उसके साथ और वो सातिर इतना है जिसको जुनेल बताया जा रहा है वो इतना सातिर है कि उसने पांच अन्य लोग के नाम ले दिये कि ये मेरे साती थे, बाद में पुलिस का जानकारी में अपनी जो कारवाई है, अपनी जाच में मानना है कि यो पांचों लोग उसमें नहीं थे, ये उसने किसी और मंचा से दिये, इसका मतलब वो एक सातीर अपरादी है, जिसने सोच समझ के ये हत्या किये, उस पे कठोर से क कारवाई हो, और फास्टे कोट में मुकदमा चले, और जितने भी ऐसे अधिकारिये, जिन्हों ने अपने करतववे के परती जिम्मेदारी निर्वैन नहीं किया, उन पर सक्त कारवाई हो, जिससे की और थानों में गरीबों की जो के साथ जुल्म हो रहा है, वो जुल्म कर आने वाला बच्चा था, इस बिटिया के भी तो बच्चे हैं, और उनके माबाब भी वर्ध हो चुलाई हैं, इनके लिए हमने माँ की है, और एक सरकारी नौकरी की हमने माँ की है, परिवार की शुरक्षा की, और साथ साथ, उसमें जो सनलिफ्ट और लोग हैं, जिनका अधिकारियों पे लापर वाधिकारियों पे कारवाई हो ऐसी हमने मांग की है इसके अलाव भी बहुत सारी घटना है जैसे एक मामला संग्यान में आया है जो नसा मुक्ति केंदर का है कि उसमें दूधरी अध्या हुए पीट-पीट के अध्या की गई है उसमें भी और कई ऐ के लोग का जितना चाहिए दमन करें और उन पर कोई कारवाई नहीं होगी हम यह उम्मीद करते हैं आज की घटना के बाद और यह जो हजारों हजारों लोग आज यहां लिगण में इकठा हुए हैं इनके आखरोश को समझते हुए जिला परसासन पुलिस और सरकार इनका नहीं करेंगे और गुंडों को सजा मिले इसके लिए हम लगतास संगस्ट करते रहें गे हमारी यह मांग भी है कि लापरवा अदिकारियों को चार्ज नद्या जाए गहर जिम्मैदार अदिकारियों को किसी भी क्यमत से शार्ज नद्या जाए और गंढ़ों की मदद करने अधिकारियों पे मुकद में दर्ज करके कारवाई की जाए तब जाके मैं लोकसभा में भी और लोकसभा के बाहर भी आपको आस्वस करता हूं कि उत्तर प्रदेश के और देश के दलित पिछड़े मुसल्मान आदिवासी तमाम महिलाओ किसानों मद्दूरे के मुद्दों को बड़ी मुखरता से हम पार्लेमेंट के अंदर भी और पार्लेमेंट के बार सड़क पे भी मजबूती से उठाएंगे और गुंडा करदी करने वाल लोगों को किसी भी तरह के संडक्षन के बावजूद भी उनकी सही जगा भेजने के लिए पुर जोर ताकस से अंदोलन कर करना है हम उनको प्रयाब सहमय दे रहे हैं और हमने प्रसासन से बात किय है कि अगर इसके बावजूद भी लीपाप होती हुई यह हमारी बात को नहीं माना गया तो फिर हम किसी भी कीमत पर पिछे नहीं अटेंगे इस बार जो अंदोलन होगा वह आनिश्चित कालीन होगा और सब की जानकारी में होगा और वह अंदोलन पार्क में नहीं होगा वह अगर हमारे पिरिद परिवार के आसु निकलेंगे तो यहां के अधिकारियों का पसीडा भी वह वहीं की चुटेगा इस बात का भी हम आश्वासन देते हैं मैं अस्पश करता हूँ कि वो अनिस्चित काली आंदोलन हमारे नित्तुत में होगा अगर यहां का परसासन और यहां की पुलिस इसी तरह से लापरवाई करेगी तो यह आंदोलन बहुत जल्थ होगा। कि अब यह किसी से जुकने वाले नहीं है और ड़ने वाले नहीं हैं तो मैं मानता हूँ कि आने वाले जो उफचुनाव है जो खैर का प्रस्तावित उफचुनाव है मेने mogęं इनंदर होना है मैंने इनसे मांगभी की है कि सिर्फ झणडा और नारे से आगे बढ़के अब यह उ प्रदेश के असेमली में बिनके मजबूत आवाद जाने चाहिए जो यहां के कमजोर हक्वंची समाज के लोगों से यहां की सरकार से आख में आख डालके सवाल पूछ सकते हैं यह पार्टी का इशू है मेरा इशू नहीं पार्टी के नेता खड़े हैं मंतर जी खड़े हैं और प्रदेश अद्देश जी और जिले के और मंदल के लोगे इनका फैसला मैं तो वर्कर एक सब्सक्राइब देखे मैं मानता हूं यहां के जो SSP हैं मैं उनको पहले से जानता हूं एक अच्छे अधिकारी है मैं इसे यह भी उम्मीद करता हूं उन्होंने मुझसे बताया है कि बहुत देर से मेरे संग्यान माम लाया लेकिन उन्हें उन्होंने मुझे आस्वस्त किया कि किसी भी तरह के दबाओ को ना लेते हैं और ना इसी मामले में लेंगे लेकिन अगर हमें करने से जान्या होना बहुत जरूरी है दिखना बहुत जरूरी है कहीं भी अगर हमे से इस संगर्स को आगे बढ़ाएं गाल रचा इस बढ़ाएं उनको पर को कि अ झाल झाल